हेलो दोस्तों, मैं विकास, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज का वीडियो है Videocon का CRT TV, जो कि 21 इंच का CRT TV है। तो यह जब कस्टमर मेरे पास लेके आया था तो इसका BU जो है वह शॉर्ट हो गया था। तो मैंने इसमें BU लगाया तो भी यह ओवरलोडिंग ले रहा था। तो मैंने इसको चेक किया तो इसका जो yoke coil होता है वह अंदर से बर्न हो गया था। तो यहाँ पे आप देखते हैं yoke coil, जो कि यह छोटा वाला है, बड़े नेक का छोटा इसको बोलते हैं। तो इसको मैंने ओपन किया तो यहाँ पे देखते हैं यह पूरा बर्न हो गया है अंदर से, और इसका जो वर्टिकल सेक्शन है यह बिल्कुल ओके है। तो इस योक को किस तरह से रिपेयर करते हैं यह जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Welcome to my channel Prem Electronics. Subscribe and press bell icon.
तो इस योक को आपको रिपेयर करने के लिए सबसे पहले इसको चेक करना है कि इसका जो अंदर वाला सेक्शन है वो शॉर्ट है या बाहर वाला, या अंदर वाला ओपन है या बाहर वाला, जो भी है, या इसका हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल। तो हमने देखा तो इसका जो हॉरिजॉन्टल वाला सेक्शन था वह शॉर्ट हो गया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा बर्न हो गया है। और यह अगर थोड़ा सा ही प्रॉब्लम होता तो इसको आप सोल्डरिंग करके यह ठीक कर सकते थे, लेकिन यह जगह जगह से पूरा शॉर्ट हो गया है। तो हम सबसे पहले इसको कंटिन्यूटी से टेस्ट करते हैं कि हमारा जो योक है वह ओके है, इसका जो बाहर वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह इंटरनल जो इसका हॉरिजॉन्टल सेक्शन का यहाँ पे वायर कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे कोई भी रीडिंग नहीं दे रहा है, यानी कि यह ओपन हो चुका है। और इसका जो वर्टिकल सेक्शन का जो वायर कनेक्टिंग का लूप है यहाँ पे, तो वहाँ पे हम चेक करेंगे तो यहाँ पे यह जो योक लगा हुआ है तो यह सीरीज में है, तो यहाँ पे दो वायर एक साथ में कनेक्ट है और सिंगल सिंगल वायर यहाँ पे कनेक्ट है। तो यहीं पे हम वायर को कनेक्ट करते हैं तो इसको ही चेक करना है। तो यहाँ पे एक कॉइल को देख रहे हैं तो यहाँ पे 4 ओम्स ले रहा है, और दूसरा योक का जो कॉइल है वहाँ पे देख रहे हैं तो यहाँ पे भी 4 ओम्स ले रहा है। तो दोनों मिला के यहाँ पे 9 ओम्स ले रहा है, यानी कि ये जो वर्टिकल सेक्शन का जो योक का टर्मिनल है वह ओके है, लेकिन अंदर वाला जो है वह ओपन हो चुका है। तो इसको ठीक करने के लिए हम पहले इसी टाइप का एक आपको योक और चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने एक और योक रखा हुआ है। तो इसका जो है इंटरनली वाला वह बिल्कुल ओके है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसका जो वर्टिकल वाला है यहाँ पे आप देख सकते हैं यह ओपन हो चुका है यहाँ पे। तो इसको हम क्या करेंगे, यह ऊपर वाला जो है उसको हम ओपन करके यहाँ पे हम जो सही है यहाँ पे लगा देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका वर्टिकल का जो कनेक्टर है वहाँ पे देख रहे हैं, और यहाँ पे देखते हैं हॉरिजॉन्टल सेक्शन का ओके दिख रहा है और वर्टिकल का हम देख रहे हैं तो यहाँ पे कोई भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है दोनों कॉइल पे। यहाँ पे देखते हैं दोनों कॉइल इसका ओपन हो चुका है और जो हॉरिजॉन्टल का है वह बिल्कुल ओके है। तो हम क्या करेंगे, इस कॉइल को बाहर निकाल लेंगे। तो इसके लिए वीडियो का लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो हम इसको थोड़ा फास्ट कर देते हैं वीडियो को। तो इसका जो वायर है हम डिस्कनेक्ट कर लेते हैं इसके लूप से, और उसके बाद हम धीरे धीरे इसका लॉक है उसको हम डिस्कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे एक लाइनर ले लेना है, तो यहाँ पे जो लॉक लगा है इसको हम आहिस्ते से प्रेस करेंगे तो यह बाहर आ जाएगा। और उसके बाद दूसरे साइड भी लगा रहेगा, उसी तरह से इसको भी प्रेस करके निकालना है। और उसके बाद इसका जो यहाँ पे देख रहे हैं एक ग्लू लगा हुआ है चारों तरफ से, तो इस ग्लू को बहुत ही सावधानी से निकालना होगा। तो इसके लिए आपको जो ख़राब वाला yoke है, यानी कि इसका जो बाहर वाला कॉइल ख़राब है, उसी पे आपको पहले ट्राई करना है। उसके बाद जो ठीक जिस yoke का या कॉइल ठीक है उसमें दूसरी बार करना है। तो यहाँ पे हम जो पहले ख़राब वाला है उसी yoke को हम ट्राई कर रहे हैं निकालने के लिए। तो अगर आपका यह निकालने में परेशानी हो रहा है ग्लू, तो उसके लिए आप यहाँ पे पेट्रोल या थिनर का यूज करके इसको बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखते हैं यह बहुत ही सावधानी से निकालना होगा। तो यहाँ पे हमने इसको फ्रेश कर लिया है, यानी कि इसको बाहर निकाल लिया है इसका जो ग्लू लगा हुआ था। तो ग्लू निकालने के बाद यहाँ पे एक लाइन देख रहे हैं, तो लाइन के बीच में एक यहाँ पे होल है, तो वहाँ पे एक थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो यह बाहर आ जाएगा। तो बाहर आने के बाद आप अपने हाथों से थोड़ा सा बाहर खींचेंगे तो यह निकल जाएगा। तो यहाँ पे देखते हैं हमने बाहर किया, यह बाहर हो गया है। और यहाँ पे देखते हैं यह जो इसका वायर है सब यहाँ पे डस्ट के कारण पूरा ख़राब हो चुका है। तो दूसरा साइड का जो लगा है उसको भी हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं यह भी हमने निकाल लिया है और यह भी ओपन ही है। तो यहाँ पे देखते हैं यह अच्छे से हमने निकाल लिया है, अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है और ना ही इसका फाइबर कहीं से टूटा है। तो इसका जो हॉरिजॉन्टल का कॉइल है उसको हम एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप 4 ओम्स यहाँ पे दे रहा है।
तो यह बिल्कुल ओके है। तो इसको हम साइड में रखते हैं और जो हमारा ख़राब YOKE था जिसका हॉरिजॉन्टल सेक्शन का शॉर्टिंग था तो उसको हमने ले लिया है। और उसी तरह से हम इसका भी जो ग्लू है उसको आराम आराम से निकालेंगे। इसमें थोड़ा सावधानी बरतना भी है क्योंकि इसका जो वर्टिकल सेक्शन का कॉइल है वह बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पे आपको बहुत ही आहिस्ते आहिस्ते निकालना है, अगर ना निकले तो आप पेट्रोल का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दोनों YOKE को फ्री कर लिया है और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही आसानी से निकल गया है। और उसके बाद जो इसका वायर है उसको हम आराम से निकाल के फिर दूसरे YOKE में हम लगा देंगे। तो यहाँ पे देखते हैं यह YOKE बर्न वाला जो था उसको हम साइड में रख लेते हैं और जो हमारा ओके YOKE था जिसका हॉरिजॉन्टल सेक्शन सही था उसमें हम इस कॉइल को लगा देंगे। तो यहाँ पे देखते हैं दोनों YOKE बिल्कुल ओके कंडीशन में है। तो इसको ही हम सेम इसी तरह से आपको उसमें लगाना है। तो इसको पहले अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो यहाँ पे देखते हैं कहीं से भी टचिंग नहीं है और यह बिल्कुल ओके है। तो इसको हम फटाफट से साफ़ कर लेते हैं। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें। और आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो यहाँ पे हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसको अब हम YOKE coil में लगाते हैं। तो यहाँ पे जो लॉन्ग वायर है उसको नीचे के साइड में रखना है और जो छोटा वायर है उसको ऊपर के साइड में रखना है। तो यहाँ पे जिस तरह से आपने निकाला उसी तरह से आप यहाँ पे बैठाएंगे। थोड़ा आहिस्ते से ही बैठाना है ताकि इसमें कहीं से टचिंग ना हो, यानी कि कहीं से वायर टच होके टूटे ना। तो यहाँ पे हम आहिस्ते आहिस्ते सब दोनों साइड का कॉइल लगा देते हैं और उसके बाद इसका वायर का कनेक्शन भी करके आपको दिखाते हैं। तो इसको वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया है। अगर आप हमसे कुछ भी परचेज करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे मैसेज करें, मैं वहाँ पे नया नया प्रोडक्ट देता रहता हूँ। तो यहाँ पे इसको हमने फिक्स कर लिया है और जो फाइबर का एक लाइन रहेगा उस वहाँ पे इसका मिडिल वाला पॉइंट रखना है। दोनों साइड से आपको यहाँ से मिला लेना है। यह बीच में रहेगा तभी आपका पिक्चर सही आएगा, नहीं तो थोड़ा सा कलर फेंकेगा और पिक्चर भी ठीक से नहीं आएगा, टेढ़ा मेढ़ा देगा। तो यहाँ पे आपको बहुत ही बारीकी से देखना होगा। और इसके बाद हम इसका लॉक लगा लेते हैं। लॉक लगाने के बाद इसका वायर भी हम कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं हमने दोनों साइड से इसका लॉक लगा दिया है। और वायर कनेक्ट करने के बाद हम इसमें ग्लू गन का यूज कर सकते हैं, या आपके पास ग्लू गन ना हो तो आप इसमें मोम का भी यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले YOKE का जो कॉइल है उसको हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं वर्टिकल सेक्शन बिल्कुल ओके है और हॉरिजॉन्टल का भी हम चेक करके दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे देखते हैं 10 ओम्स बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पे हम मोम का यूज करते हैं और दूसरे साइड से आपको इस तरह से इसमें डाल देना है ताकि इसमें यह घूमने के कगार पे ना रहे और यह अच्छे से अपने स्थान पे फिक्स रहे। तो यहाँ पे देखते हैं हमने दोनों साइड से लगा दिया है और इसको अब हम टीवी में लगाते हैं और उसके बाद हम चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो इसमें रबड़ लगा हुआ है, यहाँ पे देखते हैं तीनों साइड में यह वाइट वाइट सा दिख रहा है, जो कि जो पुराना वाला बर्न हुआ था उसी के कारण यहाँ पे बर्निंग आ गई थी। तो इसके लिए आपको यहाँ पे थिनर या पेट्रोल की मदद से आपको इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो यहाँ पे देखते हैं हमने थिनर की मदद से इसको साफ़ कर रहा है और उसके बाद हम इसको थोड़ा कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लेंगे और उसके बाद ही हम यहाँ पे YOKE क्वाइल लगाएंगे। तो यहाँ पे देखते हैं हमने अच्छे से इसको साफ़ कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीनों तरह से तीनों साइड से आप देख लिए। और यहाँ पे जो इसका YOKE है इसको हम लगा देते हैं। तो इसको आपको सीधा ही लगाना है। अभी इसका जो स्क्रू है आपको टाइट नहीं करना है। जब वीडियो लगा के आप इसको सेट कर लेंगे तब इसका जो स्क्रू है वह टाइट करना है। और उसके बाद हम इसका जो कलर का होता है उसको भी हम लगा दे रहे हैं यहाँ पे। और उसके बाद इसका बेस भी लगा के हम इसमें वीडियो देके इसका जो वायर है उसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल सेक्शन का जो वायर है उसको हमने कनेक्ट कर लिया है। और उसके बाद वर्टिकल सेक्शन का जो दो पॉइंट है फर्स्ट और सेकंड उसी में ज्वाइन करना है, आपको सीरीज वाले पॉइंट पे नहीं ज्वाइन करना है। तो यहाँ पे देखते हैं हमने YOKE को लगा दिया है और वायर को भी कनेक्ट कर लिया है दोनों साइड से, इसका वर्टिकल सेक्शन और हॉरिजॉन्टल सेक्शन। तो इस तरह से आपको भी कनेक्ट करके इसमें वीडियो भी चला के दिखाता हूँ। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट करना ना भूलें। और यहाँ पे देखते हैं ब्लू स्क्रीन आ गया है। तो अब हम इसमें पिक्चर भी चला के दिखाते हैं। तो यह जो पुराना वाला YOKE था यहाँ पे मैंने रखा हुआ है और जो ख़राब वाला था यहाँ पे हमने लगा भी दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो पिक्चर क्वालिटी है बिल्कुल ओके है। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों।